तो हेलो भाई, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं car का हैंड ब्रेक कैसे यूज करते हैं। कई कई भाई लोग रहते हैं जो उनको हैंड ब्रेक यूज़ करना नहीं आता है। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टेप, कई कई भाई रहते हैं जो हैंड ब्रेक को डाउन करते हैं, न्यू न्यू ड्राइवर रहते हैं, वो नीचे को डायरेक्ट प्रेस करते हैं, जबकि ऐसे नहीं जाता है। इसके लिए आपको ऐसे हाथ रखना है, इसको प्रेस करना है, ऐसे नीचे को डाउन कर देना है। इसके बाद जब अप करते हैं तो कोई कोई लोग रहते हैं वो इसको ऐसे प्रेस करके ऊपर को करते हैं, जबकि भाई ऐसा नहीं करना है, आपको ऐसे डायरेक्ट इसको ऊपर को करना है। और इसके भाई कुछ कुछ फ़ायदे रहते हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। तो भाई इसका फर्स्ट पॉजिटिव रहता है कि जब जैसे आपकी car कहीं हिल पे आप खड़ा कर रहे हो इसको और आपको डर है कि पीछे को car ना चली जाए, तो आप इसको ऐसे ऊपर को कर सकते हैं, जिससे कि आपकी car एक ही जगह रह सकती है। उसके बाद दूसरा फ़ायदा भाई इसका, कई कई लोग रहते हैं जो कि car को गियर में खड़ा कर देते हैं, जिससे क्या रहता है कि जो छोटे छोटे बच्चे रहते हैं कोई भी, वो क्लच दबा के car को आगे पीछे कर सकते हैं। तो उससे भी आप car को न्यूट्रल करके आप हैंड ब्रेक को ऊपर चढ़ा के और आप इस car को रोक सकते हैं, क्योंकि जो छोटे छोटे चाइल्ड रहते हैं उनसे हैंड ब्रेक नीचे को नहीं होता है ऐसे। एंड भाई इसके मैं अब आपको नेगेटिव बता देता हूँ। फर्स्ट नेगेटिव कि भाई जब आप car वॉश करके खड़ी करते हैं तो आप कई कई बार कई लोग रहते हैं जो इसको ऐसे अप करके और चले जाते हैं car को गियर में डाल के, जिससे भाई आपके जो ब्रेक शू रहते हैं। एंड जब आप car को लंबे टाइम तक कहीं भी आपकी गैरेज में या कहीं भी जब उसे खड़ा रखते हैं पार्किंग में, तो भाई उसके जो ब्रेक शू रहते हैं वो चिपक जाते हैं, जिससे वो फिर निकलने में दिक्कत करते हैं। जब आप car आगे को करते हो तो वो नहीं निकल पाती है। उस उसके बाद भाई सेकंड नेगेटिव की बात करते हैं तो भाई इसमें जो न्यू न्यू ड्राइवर रहते हैं वो क्या करते हैं, car में आके स्विच ऑन किया, उसके बाद car डायरेक्ट आगे करने लगते हैं, जबकि वो भूल जाते हैं भाई। तो आप इसको ना लगाएं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, जो आप अगर सिंपल जगह पे खड़ी कर रहे हैं अपनी car को। और जो भाई न्यू न्यू ड्राइवर हैं उनके लिए खासकर आपको मीटर में नेविगेशन दे दिया जाता है, जिससे आप देख सकते हैं कि भाई हैंड ब्रेक लगा हुआ है या नहीं। बस भाई।